अज़र में unboxing करने वाँ है कार्यर S3 PC का 1.5 कर गया पूरा डीटेल आप लोगो देने वाला हूँ इस AC के बारे में साइध यह अगर आप पर्चेस करते हैं तो काफी सारा आप लोगो फायदा मिलने वाला है क्या फायदा मिलने वाला है चलिए मैं आप लोगों करता हूं बलहीं तरीके से जिससे आप लोगों को benefit ही मिलेगा ठीक है सबसे पहले हम लोग इंडोर उनिट को open करता है यहां पर हमें sticker मिलता है sticker में serial model यह कौन सागैस है साथ ही साथ में company एक और बहुत अच्छा थी इस लूग देख सकते हो मुझे तो बहुत बढ़िया लूग और बहुत सुन्दर लगा आप देख सकते हैं यहां पर black color का जो इस टैप का design दिया है white में black का combination बहुत ही बढ़िया लगता है और देखने में काफी सुन्दर लग रहा हमें carrier का देख सकते हैं यहां पर logo भी लिखा हुआ और यहां पर design बनाया हुआ है बहुत ही बढ़िया और बहुत ही प्यारा लग रही हमारे split SC इसके बाद मैं आप लों कुछ और benefit चीज़ बतान और जेंटल जो अंदर वाला swing होता है वो से हम कहते हैं और वार्टिकल जी अब डॉन हो रहा है उसे हम कहते हैं ठीक है दो तरह के सुंग हमें नॉर्मली देखने को मिलता है बाकी है हमारे पास जो प्लास्टिक आता है उसमें remote मिलता है remote पहले white tap काता था अभी जब से company ने पड़ा रहा है और मेनुवल है ठीक है इस तरह के मिलता है और वायर भी हमें देखने को मिल जाता है तो कि अब देख सकते हैं तीन मीटर का वायर देखने को मिलता है एंड के इसके बारे में आप लोग बाताना चूंग है इंडॉर यूइबल के बारे में तो 37 dv नोज ले है एक लॉक जिसे हम कहते है प्लेट भी जो इंस्टॉल्स के द्वारा हमें यूज करना पड़ता है इस इंडॉर यूनेट में आप लोगो को वाई-फाई का सिस्टम भी देखने को मिल जाता है इसली आप उससे कनेट करना चाहोगे तो इसली कनेट हो जागा लेकिन आपक का पैप में देखने को मिला है और एक क्वाटर का पैप है जिसे हम वन फॉर भी कहते है इसके अंदर एयर सील रहता है मैं आप लोगो बताना चाहोगो नैट्रोजन टैप का एयर सील रहता है जो कि कमपनी सील करके बिचता तो जब भी इस जूसके मैं खोल रहा है धकन को बहुत इसली आप अराम से खोलो ताकि यह एयर इसली वो निकल पाए ने तो एक बैक खोलेगे तो बूम सावाज करेगा बाकि हैं ड्रेन पैप है हमारे सामने ड्रेन पैप भी लेंद बहुत बड़ा है उसका छोटा कंपनी नहीं दिया है तो दिवार थोड़ा 15 इंची के इसली हमारे ड्रेन पैप बाहर चल जाएगा यह लॉकिंग का सिस्टेम उपर का आप देख सकते हो उपर में लॉकिंग का सिस्टेम दिया हुआ है बहुत अच्छी तरीका सब देख करके समझ पाऊगे बाकि उपर को जो साइड का है फिल्टर हमें उपर के साइड में तक देखने को मिलता है जिसतर से पहले के भी एसी में आपता उसी तरह कर डीजाने आपको न्यू मोडल में जैसे आ रहा है उपर में डारेक ही आपका फिल्टर लगाओ उस टैप का इसमें नहीं है बहुत इसली सिस्टेम आप घर पे इसली उसको निकाल करके साफ कर सकते हो अ आइसार रेटिंग है मतलब आइसार रेटिंग जो है फ्रेंड बहुत ही बढ़ियां है बहुत ही बेस्ट कहेंगे आप लोग इसको लेकिन आपको जो एलेक्टिसीटी होता है वह आपका काफी सेव हो जाएगा ठीक है यह मैं आप लोग बताना चाहूंगा इसलिए क्यों क इसलिए काफी स AG प्रेंषपीट में चलने में से भिजली बेस्द आता है वो रूम को जब कवर कर लया कूछिंगर करके तो आपका कंप्रेशर जो हमारा रहता है वह त्रॉठ स्लोच चलेगा जिससे अमारा लेक्रेंटिसीटी आमें कंदेखना को मिलेगा इसके अंदर मैं आप लोगों दिखाना चाहूंगा यह cooling coil 100% cooling coil है बताना चाहूंगा आप लोगों को ऐसा नहीं है कि आप लोगों का aluminium अगरे मिलता है यह room sensor है room sensor का मतलब आपका room में जो temperature रहता है उसे वो sense करता है इसे हम room sensor करते है और अंदर में coil sensor रहता है जो gas को sense करता है दो तरह का sensor देखने को मिलता है एक और का order unit में भी रहता है inviter में बाकि यहां देख सकते हैं हमारे सामने एक order unit है इस order unit के भी हम लोगों इसको open करेंगे carrier के ही order unit है जिसका मैं indoor open किया था भी तो सामने में हमारे लिखा हुआ केरियर बहुत बड़ा लुक में लिखा हुआ है जिससे आप देख करके समझ जाओगे इस के बताना चाहूंगा इस order unit के भी कुछ quality जो आप लोगो जाना जरूरी है अगर आपका temperature 52 डिगरी भी हो जाता है जिससे नॉर्मली इंडिया में तो 50 तो बहुत कम चांस होता होने होतीका अगर 52 डिगरी हो जाता है आपका अदिक रहा करेगा ट्रीब का प्रॉब्म आपको देखने को नहीं मीलेगा दो तरह का भल सामने एक हाप का बल एक कौार्टर का बल देख सकते हैं कवाटर कभल जीसे कहते हैं डिस्चार्ज भल में जिससे हमारा गैस जाता है सिंसे में रोटरी कंप्रेसर लगात है मैं बताना चाहिए तो 150 वाट पर यह काम करें, छिके कर neighbor के आप कुछ चीजा एंप लोग देखने को मिलं जाती है, 1 years आपको पूरा product का मिलता है देखने के लिए और condenser का भी आपको 1 year का देखने को मिलेगा and guys 10 years का warranty आपको compressor का देखने को मिल जाता है price के बारे में बात करेंगे finally इसका तो 38-990 रुपया online price आपको देखने को मिल जाएगा तो यह कुछी जो मुझे लगा आप लोगों को unboxing करके बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था अगर वीडियो पसंद आता है तो please please channel को subscribe कर दीजेगा आज के लिए इतना ही मिलते हैं next video में